Welcome to MotoReviews. आपके सामने है ऑल न्यू 2021 Yamaha MT-15 का न्यू कलर ऑप्शन, जो कि जल्द इंडियन मार्केट में आपको देखने को मिलेगा। इस बाइक में आपको क्या कुछ New Changes देखने को मिलते हैं, Price कितना देखने को मिलेगा एंड ये बाइक इंडियन मार्केट में लॉन्च कब होगा, सारी डिटेल एंड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए इस रिव्यू को जरूर आप एंड तक देखिए। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर ये बताएँ कि ये कलर आपको कैसा लग रहा है। Yamaha MT-15 जब इंडियन मार्केट में लॉन्च हुआ था 2019 में, उतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं देखने को मिला इस बाइक में, बट अब इसमें आपको काफ़ी अच्छी सेल्स देखने को मिल जाती है। 2021 में आपको जो कलर ऑप्शन देखने को मिलेगा, डार्क ब्लास्ट कलर देखने को मिलेगा, जिसमें आपको ग्रे एंड ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाएगा। ब्लैक कलर का आपको यूज ज़्यादा देखने को मिलेगा, जैसे इसके फ्रंट मड गार्ड में आपको ब्लैक कलर देखने को मिलेगा एंड इसमें आपको जो हेडलाइट है वो भी आपको ब्लैक कलर की देखने को मिल जाएगी। एग्जॉस्ट, इंजन काउल एंड इसमें आपको जो इंजन देखने को मिलेगा वो भी आपको ब्लैक कलर का देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको जो फ्यूल टैंक देखने को मिलेगा वो आपको ग्रे कलर का देखने को मिलेगा, जिसमें आपको ब्लू एंड रेड कलर की स्ट्राइप्स देखने को मिल जाएंगी। इसमें आपको जो फ्रंट डीआरएल हेडलाइट है वो आपको ग्रे कलर की देखने को मिलेगी एंड इसमें आपको जो अलॉय व्हील्स देखने को मिलेंगे वो आपको ऑरेंज कलर के देखने को मिल जाएंगे। Yamaha MT-15 में आपको क्या कुछ New Changes देखने को मिलेंगे। इस बाइक में आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी देखने को मिल जाएगी विद नेविगेशन सिस्टम एंड इसमें आपको एडजस्टेबल क्लच लीवर भी मिल जाएंगे। इसकी जो सीट है पिलियन की काफ़ी अनकंफर्टेबल थी, बट अब इसमें आपको वाइडर एंड लार्ज सीटिंग भी देखने को मिल जाएगी पिलियन सीट। इस बाइक में आपको एलईडी इंडिकेटर्स भी मिलेंगे और इसमें आपको जो फीचर्स देखने को मिलते हैं इसमें आपको सेम फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे इसमें आपको एलईडी डीआरएल हेडलाइट देखने को मिलती है विद प्रोजेक्टर हेडलैम्प एंड इसमें आपको एलसीडी डिजिटल मीटर कंसोल भी मिल जाता है। सिंगल चैनल एबीएस भी इस बाइक में आपको मिलता है फ्रंट में एंड इसमें आपको engine cooling technology liquid cool मिल जाती है। इस बाइक में आपको सेम स्पेसिफिकेशन देखने को मिलेंगे, जैसे इसमें आपको इंजन 155.1 सीसी का लिक्विड कूल इंजन मिलता है। पावर इस बाइक की आपको 18.5 एचपी की मिल जाती है। टॉर्क इसमें आपको 13.9 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाएगा। नंबर ऑफ गियर्स इसमें आपको 6 स्पीड गियर मिलते हैं। डिस्क का साइज फ्रंट में इसमें आपको 282 mm सिंगल डिस्क रहेगा फ्रंट डिस्क का साइज। रेयर डिस्क का साइज 220 mm सिंगल डिस्क देखने को मिल जाएगा रेयर में। अगर हम इस बाइक की परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें आपको सेम इंजन देखने को मिलता है Yamaha R15 V3 वाला। टॉप स्पीड इस बाइक की आपको 135 किलोमीटर पर आवर के हिसाब से मिल जाती है एंड एवरेज इस बाइक की सिटी में ये बाइक आपको 40 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से एवरेज जनरेट कर देता है। इस बाइक में आपको totally refined and smooth engine देखने को मिलता है एंड इसमें आपको शार्प डीआरएल हेडलाइट देखने को मिल जाती है। पावरफुल ब्रेक्स भी इस बाइक में आपको मिलते हैं, इसमें आपको कंफर्टेबल राइडिंग पोजीशन भी मिल जाता है। अगर हम Price की बात करें तो 2020 का Price आपको इस बाइक का one lakh thirty nine thousand nine hundred rupees ex showroom देखने को मिलता था। अब इस बाइक का Price आपको तीन हज़ार रुपये ज़्यादा देना पड़ेगा, तो इसका Price आपको one lakh forty two thousand nine hundred rupees ex showroom इस बाइक का Price देखने को मिल जाएगा। बट अब इसमें आपको न्यू कलर ऑप्शन Better clutch and wider pillion seat भी देखने को मिल जाएगी। इस बाइक का लॉन्च आपको जनवरी 2021 में देखने को मिल जाएगा। तो फ़िलहाल जो इन्फॉर्मेशन मेरे पास थी, मैंने आपसे डिस्कस की। स्टिल आपके कोई डाउट्स या कभी भी कोई क्वेश्चन होते हैं, आप मुझे इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट मैसेज करें, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई दूँगा। तो आज के लिए बस इतना ही। आज के रिव्यू को हम इधर ही वाइंड अप करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक करिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।